So welcome back to our channel guys. आज की इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने अमेज़न पे में पैसे ऐड कैसे कर सकते हो। तो अगर आप भी अमेज़न पे को यूज करते हो और आप उसमें पैसे ऐड करना चाहते हो तो आप यार मैं आपको बताता हूं कि आप ऐड कैसे कर सकते हो। तो ऐड करने के लिए आप अपने अमेज़न ऐप को कर लेना ओपन। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा अमेज़न पे का, आप उस पर क्लिक कर देना। उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन और मिल जाएगा अमेज़न पे बैलेंस का, आप उस पर क्लिक कर देना पैसे ऐड करने के लिए। उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा please verify your details to continue का। अब मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा दोस्तों, अगर आप अपने अमेज़न पे बैलेंस में पैसे ऐड करना चाह रहे हो तो इसके लिए आपको अपने अमेज़न ऐप में मिनी केवाईसी कंप्लीट करनी होगी, फिर जो है आप उसमें पैसे ऐड कर पाओगे। तो अगर आप अपने अमेज़न ऐप में मिनी केवाईसी कंप्लीट कर लेते हो फिर आपको इसमें दस हजार रुपए की मंथली लिमिट मिल जाएगी, जिसको आप बहुत ही आसानी से यूज कर पाओगे। मतलब कि आप अपने अमेज़न पे बैलेंस में दस हजार का ट्रांजेक्शन कर पाओगे पर मंथ, अगर आप अपनी मिनी केवाईसी कंप्लीट कर लेते हो तो। दोस्तों मिनी केवाईसी कंप्लीट करने के लिए आपको नीचे ऑप्शन मिल जाएगा सिलेक्ट आईडी टाइप का, आप इस पर क्लिक कर देना। उसके बाद आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स के ऑप्शन मिल जाएंगे, आप यहाँ से किसी एक डॉक्यूमेंट्स को सिलेक्ट कर लेना अपनी मिनी केवाईसी कंप्लीट करने के लिए। यहाँ पे आपको पैन कार्ड मिल जाएगा, पासपोर्ट मिल जाएगा, वोटर आईडी मिल जाएगा और ड्राइविंग लाइसेंस भी मिल जाएगा। आप यहाँ से किसी एक डॉक्यूमेंट्स को सिलेक्ट कर लीजिएगा अपनी केवाईसी कंप्लीट करने के लिए। जिस डॉक्यूमेंट को आप सिलेक्ट करोगे उसके बाद उसी डॉक्यूमेंट का नंबर आप नीचे डाल के जस्ट कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद आपका ये जो है एक्टिवेट हो जाएगा। फिर आपको यहाँ पे ऐड मनी करने का ऑप्शन मिल जाएगा, आप यहाँ पे अमाउंट डाल दीजिएगा जितना भी आप ऐड करना चाह रहे हो। अमाउंट डालने के बाद आप जस्ट कंटिन्यू पे क्लिक कर देना। उसके बाद आपको यहाँ पे पेमेंट मेथड का ऑप्शन मिल जाएगा। अब दोस्तों यहाँ से आप सिलेक्ट कर लेना कि आप ये जो पैसे ऐड कर रहे हो अपने अमेज़न पे बैलेंस में, इसका पेमेंट आप कहां से करना चाह रहे हो, अपने अमेज़न पे यूपीआई से करना चाह रहे हो या फिर अदर यूपीआई आईडी से करना चाह रहे हो या फिर नेट बैंकिंग से करना चाह रहे हो या फिर डेबिट कार्ड या फिर क्रेडिट कार्ड से करना चाह रहे हो। तो आप यहां से सिलेक्ट कर लीजिएगा आपको जहां से भी पेमेंट करना है। मुझे करना है यूपीआई से, तो मैं यहां पे क्लिक कर दूंगा यूपीआई वाले ऑप्शन पे। उसके बाद आपको यहां पे दो ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आप यूपीआई से करोगे तो आपको ऊपर ऑप्शन मिल जाएगा अदर यूपीआई ऐप्स का और नीचे मिल जाएगा नेट बैंकिंग का। तो अगर आपको यूपीआई से करना है तो आप फर्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना, अदरवाइज आप सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। तो मुझे यूपीआई से करना है तो मैं फर्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करूंगा। उसके बाद मुझे यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा इंटर यूपीआई आईडी का, तो मुझे यहाँ पे अपनी यूपीआई आईडी डाल देनी होगी जिस यूपीआई आईडी से मुझे पेमेंट करनी है। तो मैं यहाँ पे अपनी यूपीआई आईडी डाल के वेरीफाई पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों मेरी यूपीआई आईडी वेरीफाई हो जाएगी। उसके बाद मुझे कंटिन्यू का ऑप्शन मिल जाएगा ऊपर, मैं यहाँ से कंटिन्यू कर दूंगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा चूज ए बिलिंग एड्रेस का। दोस्तों यहाँ पे अपना कोई एक एड्रेस चूज कर लीजिएगा। उसके बाद आपको एक ऑप्शन और मिल जाएगा जहां पे आपको नीचे क्लिक कर देना होगा ऐड मनी टू बैलेंस का, आप इस पे क्लिक कर देना।
उसके बाद आपके सामने इस तरह का पेज ओपन होगा, आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा कंप्लीट योर पेमेंट का। अब दोस्तों मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा, आपने पेमेंट करने के लिए जो यूपीआई आईडी डाली है उस यूपीआई आईडी पे एक जो है रिक्वेस्ट गई होगी अमेजॉन ऐप की तरफ से, जिसको जाके आपको वहां से कंप्लीट करना होगा अपना यूपीआई पिन डाल के, तब जो है आपका पैसा ऐड होगा। तो मैंने अपनी पेटीएम की यूपीआई आईडी डाली थी, तो मैं अपने Paytm App पे चला जाता हूं। उसके बाद आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मेरे Paytm App पे अमेजॉन की तरफ से एक रिक्वेस्ट आ चुकी है, जिसको मुझे यहाँ से पे कर देना होगा, फिर मेरे अमेजॉन ऐप में पैसे ऐड हो जाएंगे। तो मैं यहाँ से पे वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ, इसको पे कर देता हूँ अपना यूपीआई पिन डाल के। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने यहाँ पे पेमेंट सक्सेसफुल कर दिया है। उसके बाद आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मेरे अमेजॉन में पैसे ऐड हो चुके हैं। अब मैं बैक करके आपको अपना अमेजॉन पे बैलेंस दिखा देता हूं कि प्रेजेंट टाइम पे मेरा अमेजॉन पे बैलेंस कितना हो चुका है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो प्रेजेंट टाइम पे मेरे अमेजॉन पे बैलेंस में तीस रुपए हो चुके हैं। पहले जो है इसमें बीस थे, दस बढ़ गए, दस रुपए ऐड हो गए। अब जो है प्रेजेंट टाइम पे तीस रुपए इसमें ऐड हो चुके हैं। जैसा कि आप सभी यहाँ पे प्रूफ देख सकते हो, एडेड अमेजॉन पे गिफ्ट कार्ड, जैसा कि आप सभी यहाँ पे देख सकते हो दस रुपए इसमें ऐड हो चुके हैं। तो दोस्तों ऐसे करके आप बहुत ही आसानी से अपने अमेजॉन पे बैलेंस में पैसे ऐड कर सकते हो। I hope आप करना जान गए होंगे। अगर आपको ये video पसंद आई हो तो प्लीज यार video को लाइक करना, साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना।